जिस दिन भोजपुरी अवार्ड शो का आयोजन कोलकाता के नेताजी इंडोर स्टेडियम में हुआ था, जहाँ लगभग सभी भोजपुरी सितारों का जलवा देखने को मिला, जिस अवार्ड शो में खेसारी लाल यादव ने सभी का दिल जीत लिया, जहाँ इस शो में हर कोई खेसारी लाल यादव की ही चर्चा कर रहा था, सभी उनके दीवाने हो गए थे। वहीं भोजपुरी अभिनेत्री काजल राघवानी अपने सोशल मीडिया पर एक रील वीडियो बनाती हैं, जिसमें वो खेसारी लाल यादव के गाने पर रील बनाकर पोस्ट करती हैं। उसके बाद खेसारी और काजल राघवानी का रिश्ता एक बार फिर चर्चे में आ जाता है। आपको बता दें कि इतने बड़े अवार्ड फ़ंक्शन में जहाँ भोजपुरी के तमाम सितारों के आने के बाद पवन सिंह का ना आना भोजपुरी दर्शकों को जितना खला है, उससे ज़्यादा कहीं ना कहीं ये सवाल भी भोजपुरी दर्शकों के मन में था कि भोजपुरी की बड़ी बड़ी एक्ट्रेसेस काजल राघवानी और भोजपुरी क्वीन अक्षरा सिंह भला इस अवार्ड फ़ंक्शन में क्यों नहीं आई, जबकि ये दोनों अभिनेत्री भोजपुरी की महँगी और चर्चित अभिनेत्रियों में से एक है। वहीं शो में भोजपुरी के आम्रपाली दुबे, यामिनी सिंह, अनारा गुप्ता जैसी कई एक्ट्रेसेस आई थी। वहीं अक्षरा और आम्रपाली दुबे की गैर मौजूदगी सबको कहीं ना कहीं खली है और सबके मन में ये सवाल भी था कि एक वक्त में खेसारी की हीरोइन रह चुकी इन दोनों अभिनेत्रियों ने इस अवार्ड फ़ंक्शन से दूरी क्यों बना ली। लेकिन हम आपको बता दें कि काजल राघवानी भले इस अवार्ड फ़ंक्शन में नहीं आई, कारण भले जो कुछ भी रहा हो, लेकिन सोशल मीडिया पर यह चर्चा भी खूब हो रही कि उस दिन काजल राघवानी खेसारी लाल यादव को मिस कर रही थी। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि काजल राघवानी इतने बड़े अवार्ड फ़ंक्शन में क्यों नहीं आई और काजल राघवानी ने खेसारी को कैसे याद किया। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. भोजपुरी अभिनेत्री काजल राघवानी और हिट मशीन खेसारी लाल यादव की जोड़ी एक समय में भोजपुरी इंडस्ट्री की सबसे हिट जोड़ी में से एक मानी जाती थी। इन दोनों ने साथ में कई फ़िल्में और कई एल्बम भी किए हैं। इन दोनों की जोड़ी को लेकर कई बार ऐसी चर्चाएँ भी होती रही हैं कि ये दोनों आपस में रिलेशनशिप में थे, लेकिन इन दोनों ने कभी खुलकर इस बात को एक्सेप्ट नहीं किया। फिर एक वक्त ऐसा भी आया जब ये दोनों एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, इन दोनों की जोड़ी बिखर जाती है, जिस बात का दुख सबसे ज़्यादा भोजपुरिया दर्शकों को होता है। भोजपुरिया दर्शक अभी भी इस बात की उम्मीद करते हैं कि खेसारी और काजल राघवानी की जोड़ी एक बार फिर से साथ देखने को कब मिलेगा। इन दोनों का आपसी संबंध खराब होने के बाद इन दोनों कलाकारों ने उसके बाद से न साथ में कोई फ़िल्म में काम किया और ना ही कोई एल्बम किया और ना ही ये दोनों साथ में कहीं स्टेज शो में नज़र आते हैं। और कुछ ऐसा ही हुआ कोलकाता के अवार्ड फ़ंक्शन में, जहाँ भोजपुरी सिनेमा के इतने बड़े अवार्ड फ़ंक्शन में काजल राघवानी कहीं नज़र नहीं आई। इसका कारण बताया जा रहा है कि काजल राघवानी खेसारी लाल यादव को न देखना पसंद करती हैं और ना ही उनके साथ को अब कोई स्टेज शेयर करना पसंद करती हैं। हाल ही में काजल राघवानी और भोजपुरी पावर स्टार पवन सिंह नेपाल में एक स्टेज शो भी किए। उसके बाद से ये बात की चर्चा भी होने लगी थी कि खेसारी की हीरोइन अब पवन सिंह के साथ काम करेंगे और ये भी एक कारण था कि काजल राघवानी कोलकाता के स्टेज शो में नहीं गई। लेकिन हम आपको बता दें कि काजल राघवानी खेसारी लाल यादव से भले ही अलग हो गई हैं, लेकिन काजल हमेशा कुछ न कुछ ऐसा सोशल मीडिया पर पोस्ट करती रहती हैं, जिसको देखकर ये लगता है कि काजल राघवानी खेसारी लाल यादव को अभी भी अपने दिल से नहीं निकाल पाई हैं।
हुआ ये कि जिस दिन खेसारी लाल यादव कोलकाता के अवार्ड फ़ंक्शन में जाकर अपनी जलवा बिखेर रहे थे, वहीं काजल राघवानी खेसारी लाल यादव के गाने पर रील बनाकर अपने सोशल मीडिया पर शेयर कर रही थी, जिसके बाद तो ये चर्चा और बढ़ गई कि काजल राघवानी का दिल अभी भी खेसारी लाल यादव के लिए ही धड़कता है। और हम वही बात करें काजल राघवानी की इस वीडियो पर आ रहे कमेंट्स की, तो आपको बता दें कि एक यूजर ने लिखा है कि अगर उस अवार्ड शो में खेसारी सर के साथ आप होती तब तो कहना ही क्या था, आप दोनों की जोड़ी नंबर वन जोड़ी है, जैसे राधा कृष्ण की है ना, बस आप दोनों की जोड़ी है। लव you के के। के के का मतलब यहाँ खेसारी लाल यादव और काजल राघवानी से है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में फैंस ने के के लिखा है। वहीं दूसरे यूजर ने लिखा कि आपकी जगह पर अवार्ड शो में खेसारी भैया के साथ में यामिनी को परफॉर्मेंस कर दिया, जो खेसारी भैया के साथ में बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही है। वहीं एक फैन ने लिखा है कि हम लोग सोच रहे थे कि आप और खेसारी भैया का परफॉर्मेंस होगा, पर आपने तो अपने फैंस को उदास कर दिया। यानी फैंस को इस बात का कहीं ना कहीं उम्मीद था कि भोजपुरी अभिनेत्री काजल राघवानी इस अवार्ड फ़ंक्शन में जरूर आएंगी और एक बार फिर फिर से स्टेज पर खेसारी लाल यादव और काजल राघवानी एक साथ नजर आएंगे, दोनों का एक साथ परफॉर्मेंस भी देखने को मिलेगा। लेकिन ऐसा कुछ जब नहीं हुआ तो भोजपुरिया फैन इस बात से काफी नाराज नजर आए। वहीं आपको बता दें कि काजल राघवानी, अक्षरा सिंह, रितेश पांडे, कल्लू, गुंजन सिंह जैसे कलाकारों का इस स्टेज शो में आना तो दूर, इस अवार्ड फंक्शन के पोस्टर में तस्वीर तक नहीं लगाई गई थी, जिसको देखकर तो यही कहा जा सकता है कि हो सकता है कि इस अवार्ड फंक्शन के आयोजक ने इन कलाकारों को इस अवार्ड फंक्शन में इन्वाइट ही नहीं किया हो और यही कारण हो सकता है कि काजल राघवानी इस अवार्ड फंक्शन में न आकर रील बनाकर ही खेसारी लाल यादव को मिस कर रही थी। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।